स्वागत आपका YT Guru Support चैनल में दोस्तों मेरा नाम मैं सिवम चौधरी और मैं हूँ UP से और मैं यूटूब पर सोचल मीडिया से रिलेटेड वीडियो बनाता हूँ सोचल मीडिया के बारे में टिप्स एंड ट्रिक्स देता हूँ अब ये तो हो गया मेरा इंट्रो अब सबसे पहले आप ये जान लिजे कि मैं सोचल मीडिया टिप्स एंड ट्रिक्स देता हूँ तो मुझे इसकी जानकारी है या नहीं तो दोस्तों मैं यूटूब पर करीब 5 सालों से काम कर रहा हूँ 5 सालों में मैंने सभी प्रकार के चैनल्स पे काम किये हैं चाहे वाइन्स चैनलों, कॉमेडी चैनलों, न्यूज, रोस्टिंग, कुकिंग, मूग, बैंग, गेमिंग जितने भी बड़े बड़े कैटेगरीज है मैंने लगबख सब कैटेगरी में चैनल बनाया है सब में काम किये हैं और सबको मैंने experience किया है कि किस तरीके से काम करना चाहिए और क्या गलतिया नहीं करने चाहिए तो यूटुब पर मुझे टोटल 5 सालों का experience है प्लस मेरा एक यूटुब पर सेकेंड चैनल भी है जिस पर मेरे करीब साड़े 14,000 सब्सक्राइबर है यह मेरा फर्स्ट वीडियो है और इससे पहले जो मेरा एक चैनल है आप लोग उसको भी सब्सक्राइब कर लिजेगा वहाँ पर मैं अल्यडी बहुत सारी वीडियो डाल चुका हूँ और काफी सारे लोग पसंद भी कर रहे हैं लेकिन मैंने इसको फर्स इसलिए स्टार्ट किया है ताकि मैं यहाँ पर आपको एक देम बेसिक से समझा पाऊँ 2030 में जितने भी नएने क्रेटर आ रहे हैं सबको मैं बेसिक से समझा सकूँ तो यही मेरा मकसद तक इस चैनल को ओपन करने का प्लस मेरा पांच साल का एक्सपेरिमेंस है अब देखिए यहाँ पर आप लोग का एक क्वेस्टन जरूर आ रहा होगा मन में कि भाई तुन्हें पांच साल यूटूब पर काम किया है फिर भी तुम्हारे चैनल पर किवल साड़े 14,000 सब्सक्राइबर क्यों है तो मैं देखिए मैंने यूटूब पर साड़े 5 साल काम नहीं किया एक्सपेरिमेंट किया है और मैंने 5 साल तक एक्सपेरिमेंट किया है जिसके वैसे मुझे यूटूब के बहुत ही अंदर तक की जानकारी है मैं आपको बता सकता हूँ कि यूटूब पर आपको कौन से गलती नहीं करने चाहिए जिसके वैसे आपका यूटूब करियर भी खतम हो सकता है मैंने यूट्यूपर बहुत सारी गलतियां भी की हैं बहुत सारे अच्छे चीजे भी की हैं जिसके वैसे मुझे अच्छा रिजल्ट मिला मैंने चैनल को मोनिटाइज भी किया काफी सारे मैंने ऐसी गलतिया कि जितना सीख सकते हैं उतना एक successful इंसान से नहीं सीख सकते हैं जैसे कि अगर हम बात करें Thomas Alva Edison की उन्होंने लगबग 1200 बार प्रयोक करने के बाद जाकर बल्ब बनाया था लेकिन फिर भी उनका कहना ये था कि मैं 1200 बार बल्ब बनाने में फेल नहीं हुआ मैंने 1200 बार एक्सपेरिमेंट किया और उसके बाद मुझे ये पता चला कि ये 1200 तरीके से बल्ब नहीं बनाया जा सकता 1200 प्रयोक के बाद जो तरीका उन्होंने अपनाया था वही एक तरीका था जिससे बल्ब बनाया जा सकता था तो देखिए सफलता में फेलियर का एक बहुत बड़ा रोल होता है जो इंसान जिवन में फेल ना होगा हो सायद आपने उसको सकसेज भी नहीं देखा होगा तो अगर आप लोग सोसल मीडिया पर ग्रो होना चाते हैं अच्छे से काम करना चाते हैं फ्रॉट्स के चकर में नहीं फसना चाते हैं और जेनुविन टिप्स और ट्रिक्स के बारे में जानना चाते हैं अंदर की बाते जानना चाते हैं यूटूब एंड सोसल मीडिया से जुड़ी हुई तो इस चैनल पर आपको सब बेसिक से मैं सिखाऊंगा तो इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करेजिए अब मैं मिलता हूँ एक नए फ्रेस वीडियो के साथ तब तक के लिए बाए बाए स्टे टून जैहिंद वन्द प्रेस साथ प्रेस था मैं मिलता हुई प्रणो 도 क slब हाच़ी हुईट हाँ тов aut Emousse